तो आज इस लेक्चर में मैं थोड़ा अपने आइडिया शेयर करूंगा कि आप MongoDB डेटाबेस में जो डिलीट हो जाते हैं आपके डॉक्यूमेंट्स उनको आप कैसे Recover कर सकते हो, ठीक है, अंडो कैसे कर सकते हो, ठीक है। ये मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ बताऊंगा और मैं आपको लाइव एग्जांपल भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ कि MongoDB डेटाबेस के पास जाता हूँ सबसे पहले मैं ना। अब मान के चलिए मेरा ये जो रिकॉर्ड है अगर मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ तो क्या मैं इसे Recover कर पाऊँगा? तो मुश्किल है कि नहीं मैं कर पाऊँगा, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या मतलब करें, क्या हमारे पास सॉल्यूशन हो सकते हैं? मैं आपको दो सॉल्यूशन बताऊंगा। हालांकि वो फर्स्ट जो सॉल्यूशन मैं आपको बताऊंगा वो काफ़ी बेस्ट रहेगा आपके लिए, जो कि मैं यूज़ करता हूँ। एंड सेकंड वे भी मैं आपको बताऊंगा जो कि आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो मैं स्टार्ट करता हूँ कि मेरा जो फर्स्ट सॉल्यूशन होता है, मैं आपको आइडिया शेयर कर रहा हूँ, हालांकि मैं इम्प्लीमेंट नहीं करके दिखाऊंगा। हालांकि मैं जो आपको आइडिया दूंगा मैं प्रॉपर दूंगा कि आपको क्या क्या कब कब कैसे करना है, ठीक है। तो सबसे पहले लाइक मान के चलिए आपका कोई मॉडल है, जैसा कि मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, मेरा कोई मॉडल है, ठीक है। मैं एक पोस्ट मॉडल है मेरा, ठीक है। तो ये मैंने पोस्ट मॉडल ही यहाँ पर ओपन करके रखा है। I think आपका काफ़ी बड़ा हो सकता है मॉडल, ठीक है। और ये मेरा है क्या, बेसिकली डेटाबेस में अपना कलेक्शन, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि अगर मेरा जो मेरा कलेक्शन में जो डॉक्यूमेंट्स है, जो कि बेसिकली एक सिंगल डॉक्यूमेंट होता है, अगर ये डिलीट हो जाए तो Recover करना मुश्किल है मेरे लिए, ठीक है। तो इसके लिए मेरे को क्या करना चाहिए, जो मैं आपका फर्स्ट पॉइंट बता रहा हूँ, फर्स्ट जो आइडिया है, सबसे पहले मैं क्या करूँगा, जो कि मैं यूज़ करता हूँ ऑब्वियसली, ठीक है। यहाँ पर जो आपकी कीज दिखाई दे रही है, ठीक है, जो कि आपने यहाँ पर स्कैमा डिफाइन किया है, जो आपने स्कैमा बनाया है, इसके अंदर क्या करिए, एक कॉमा लगाइए और एक यहाँ पर एक की आप बनाइए जिसका नेम आप रखिए is deleted, ठीक है, is deleted. और इसका टाइप रख लीजिए, लाइक आप चाहो तो स्ट्रिंग रख लो, चाहे नंबर रख लो, ठीक है, चाहे आप स्ट्रिंग रख लो, चाहे कुछ भी रख लो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसमें क्या करना, जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है, जो इसका यहाँ पर डिफ़ॉल्ट होता है ना, डिफ़ॉल्ट में आप क्या करो, यहाँ पर एक स्ट्रिंग पास कर दो या नंबर आप रख रहे हो, लाइक नंबर इसका रख रहे हो, तो यहाँ पर आप क्या करोगे, नंबर पास कर दो, ठीक है, नंबर रख लेना तो कोई टेंशन नहीं है, नंबर रखो चाहे स्ट्रिंग रखो, पर यहाँ पर आप क्या कर रहे हो, स्टार्टिंग में आप क्या कर रहे हो, इसे जीरो पास कर रहे हो, ठीक है। डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या कर दी आपने, जीरो कर दी, मतलब कि जब कोई इस मॉडल में इस मॉडल का यूज़ करके कोई भी मेरी पोस्ट को इंसर्ट करेगा तो उसकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या चली जाएगी, इस डिलीटेड की जीरो, ठीक है। अब बाय the way मान के चलिए मैं यहाँ पर जो है इसको एडिट करता हूँ और यहाँ पर मैं अभी ऐड कर रहा हूँ, ठीक है, हालांकि मैंने कोड से ऐड नहीं कर रहा हूँ। और यहाँ पर मेरा is deleted आया बाय डिफ़ॉल्ट, जो कि मैं कस्टम तरीके से इंसर्ट नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, मतलब डिफ़ॉल्ट वैल्यू मेरा ले लेगा और वो जीरो आ जाएगी, ठीक है। और ये मेरा होगा नंबर, ठीक है, तो इसको मैं नंबर कर लेता हूँ, ठीक है, नंबर नंबर चलो इंट सिक्सटी फोर कर लेता हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पर मेरा क्या हुआ, इस डिलेटेड आ गया जीरो, ठीक है। बाय डिफॉल्ट अब आपको पता है कि मेरी जब जब पोस्ट क्रिएट होगी तो उसका इस डिलेटेड क्या है, बाय डिफॉल्ट जीरो आने वाला है, ठीक है। अब बाय the way मान के चलिए आपके नीड पड़ती है कि आप इस पोस्ट को डिलीट करना चाहते हो, पर बाद में ऐसा आपके प्रोजेक्ट में रिक्वायरमेंट है कि आप इसे रिकवर करना चाहते हो, ठीक है। तो उस केस में आप क्या करोगे, डिलीट करते वक्त ना जो आप क्वेरी चलाते हो, ठीक है, जो भी आप चलाते हो डिलीट, ठीक है, मतलब जो भी आप डेस्ट्रॉय चलाते हो, ठीक है, मतलब कोई भी क्वेरी चला रहे हो, चाहे आप, मैं प्रॉपर Node JS की बात नहीं कर रहा, मैं किसी भी प्रोजेक्ट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। आप कोई भी क्वेरी चलाओ डिलीट की, ठीक है, तो उसमें क्या करो, आप डिलीट मत करो डायरेक्ट, ठीक है। आप क्या करो, इस टेबल में अपडेट करो, ठीक है। अब आप क्या करोगे, लाइक मैं Node JS में बात करूं तो आप अपडेट वन कमांड चलाओगे, ठीक है, सॉरी अपडेट वन कमांड नहीं क्वेरी, ठीक है, या अपडेट चलाओगे या अपडेट वन चलाओगे, ठीक है, इनमें से कोई एक ना एक चलाओगे। तो आपको करना है क्या, डिलीट करते वक्त जो आप डिलीट क्वेरी चला रहे हो उसको इग्नोर कर दो, डिलीट नहीं करना है आपको डॉक्यूमेंट। अगर आप चाहते हो कि परमानेंट डॉक्यूमेंट आपको डिलीट करना है, कि अगर आपके साइट में फीचर है कि आप टेम्परली डिलीट करना चाहते हो या परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो, ठीक है, तो देखिए यहाँ पर दोनों ऑप्शन आपके लिए बनते हैं। अगर टेम्परली डिलीट करोगे तो आपके पास रिकवर होने का चांस है, अगर आप परमानेंटली डिलीट करोगे तो आपके पास चांस नहीं रहेगा, ठीक है। परमानेंटली मतलब इस हम MongoDB से ही हटा देंगे, ठीक है। पर टेम्परली का ऑप्शन ये है कि लाइक जब आप डिलीट करने जा रहे हो, किसी ने डिलीट बटन पर क्लिक किया, अपने Node JS में क्वेरी चला रहे हो, ठीक है। अब क्वेरी चलाते वक्त आप क्या करोगे, अपडेट क्वेरी चलाओगे, ठीक है। लाइक मान के चलिए आपके पास ऑब्जेक्ट आईडी आएगी, ठीक है, जिसके बेस पर आप डिलीट करोगे, तो डिलीट ना करके वहां पर आप चलाइए अपडेट क्वेरी, और अपडेट में क्या करिए, आप यहाँ पर कर दीजिए इसको वन, ठीक है, मैंने यहाँ पर कर दिया इसको वन। अब इस डिलीटेड मतलब वन। अब यहाँ पर आप बोलोगे कि हमें यहाँ पर डेटा तो अभी भी आपको शो होता हुआ दिखाई देगा आपके फ्रंट एंड साइड पर, ठीक है, मतलब हमारी एपीआई से डेटा जाएगा। तो देखिए जब आप चेक लगा रहे हो ना कि जब आप एपीआई को डेटा भेज रहे हो, चाहे आप फ्रंट एंड साइड वालों को डेटा भेज रहे हो, तो उस केस में वहाँ पर एक वेयर कंडीशन लगा करके चलिए, या मतलब तो समझ गए होंगे कि मैं क्या बोल रहा हूँ। बेसिकली आप फाइंड लगाओगे, ठीक है। मैं माई में बात करूँ तो माई वगैरह जो मैं यूज़ करता हूँ उसमें मैं बेयर यूज़ करता हूँ, यहाँ पर मैं फाइंड यूज़ करूँगा, फाइंड, ठीक है। अब फाइंड में मेरा क्या होगा, यहाँ पर मैं पास करूँगा is deleted, find is deleted और जो आपका जीरो, ठीक है, मतलब जीरो वालों को आप यहाँ से भेजोगे, और जो आपकी पोस्ट आईडी होगी, लाइक मेरी जो आईडी है वो मेरी आईडी आएगी वहाँ से, तो सॉरी बेसिकली ये तो आईडी मैं उस केस में भेजूंगा ना जब मैं पर्टिकुलर पोस्ट के लिए, वरना मैं तो सभी को सभी यहाँ से is deleted zero हैं उनको मैं भेजूंगा, ठीक है। देखिए मेरा कहने का मतलब ये था कि मैं आपको थोड़ा ओवरव्यू आपको बताऊं कि इस डिलेटेड नाम की एक क्वेरी सॉरी की ऐड करो, इसकी डिफॉल्ट वैल्यू जीरो सेट करो, हालांकि आप कस्टम तरीके से नहीं इंसर्ट करोगे, ठीक है। अब जब आप किसी रिकॉर्ड को डिलीट करने जा रहे हो तो सीधे अपडेट क्वेरी चलाइए और वहां पर क्या करिए, इस डिलीटेड को बंद कर दीजिए।
अब यहाँ पर डिलीट हो गया जो कंटेंट आपका, मतलब जो भी आपने अपडेट कर दिया। अब जिस जिसका इस डिलीटेड वन है उसको इग्नोर करके बाकी डेटा को आप अपने फ्रंट एंड साइड वालों को भेजो। अब यहाँ पर जो है लाइक आप, आप क्या चलाओगे, लाइक मैं यहीं पर बताऊं, अगर पोस्ट मॉडल का मैं यूज़ करता और मैं यहाँ पर क्वेरी चलाता कि यहाँ से मेरे को सारी की सारी पोस्ट दो जिसका इज डिलीटेड क्या है मेरा जीरो, ठीक है। अब मैं ये क्वेरी चलाता, ठीक है, और यहाँ पर इज डिलीटेड में वन चलाता, ठीक है। अब बाय द वे मान के चलिए ये तो आपको समझ में आया कि मैं यहाँ से जब भी किसी फ्रंट एंड वालों को डेटा दूंगा तो वो दूंगा इज डिलीटेड कॉलन जीरो वाला, ठीक है। मतलब जिस जिसका इज डिलीटेड जीरो है मतलब कि वो डिलीट नहीं हुआ है, ठीक है। जिस जिसका इज डिलीटेड वन है उसका मतलब डिलीट हो चुका है डॉक्यूमेंट टेम्परली, नॉट परमानेंट, ठीक है। तो परमानेंट का ऑप्शन दोगे तो परमानेंट डिलीट ही मतलब चला दीजिएगा, ठीक है, डेस्ट्रॉय, ठीक है, तो आपका डिलीट ही हो जाएगा, ठीक है। एंड then यहाँ पर अब मैं बात करूँ कि लाइक ये तो मैंने बात कर ली कि आपको पहला तरीका कि आप टेम्परली मतलब डिलीट करना चाहते हो, रिकवर आप कैसे करोगे, ठीक है, उसके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। रिकवर के बारे में लाइक मान के चलिए कोई चाहता है कि आपके सारे के सारे पोस्ट जो है रिकवर हो जाएं, तो आपको बस करना ही क्या था, लाइक अपडेट क्वेरी चलाइए यहाँ पर पोस्ट डॉट अपडेट, ठीक है, और यहाँ पर इज डिलीटेड कर दोगे आप वन, ठीक है, जो सेट होता है ना बेसिकली सेट यूज करोगे आप तो बेसिकली, ठीक है, अपडेट यहाँ पर आपका वो हो गया, एंड then डॉलर सेट का आप यूज करोगे, एंड देन यहाँ पर ऑब्जेक्ट में आप यहाँ पर अपना इज डिलीटेड वन कर दोगे, ठीक है। तो इस तरीके से चलाओगे, ठीक है। आई होप आप अंडरस्टैंड हो गए होंगे, मैंने प्रॉपर वे में क्वेरी नहीं चलाई है, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे बेसिकली, अगर आप रिकवर करोगे कभी भी आप अपने डेटा को, तो यहाँ पर इज डिलीटेड जो बंद था, जिस भी डेटा को आप रिकवर करना चाहते हो, चाहे आपके पोस्ट मॉडल के सारे के सारे डेटा को रिकवर करना चाहते हो, तो आप सभी का क्या करो, स्टेटस अपडेट कर दो। लाइक क्या क्वेरी चलाओगे आप, चलाओगे इज डिलीटेड जिस जिसका बन है, मतलब आप अपडेट में क्या करोगे, अपडेट क्वेरी में सबसे पहले होता है ना फाइंड, मतलब चेक करने के लिए कि हाँ इसका अगर इससे मिलता है तो हम डॉलर सेट के अंदर अपना ये डेटा अपडेट करेंगे, ठीक है। तो जो हम पहले लगाएंगे क्वेरी, तो हम पहले लगाएंगे इज डिलीटेड जिसका वन है उसका सेट कर दो इज डिलीटेड जीरो, तो उसी टाइम पर अपडेट हो जाएगा, रिकवर हो जाएगा डेटा। तो फिर आप जो है जैसे फाइंड क्वेरी चली रही है आपकी, जो कि इज डिलीटेड जीरो का लेकर जाएगी डेटा आपको फ्रंट एंड वालों को, तो वो चली जाएगा, ठीक है। तो ये आपका पहला मेथड है जो कि काफ़ी इजी है, जो कि आप यूज़ कर सकते हो। अगर मैं आपको वो दिखाऊं, मैं अपना ये बेसिकली एक लाइव प्रोजेक्ट है जिसमें मैं अपना इज रिलेटेड वन भी यूज़ करता हूँ, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, हालांकि मेरे मोंगे भी मोंगो में भी हैं पर वो एटलास पर डले हुए हैं। तो यहाँ पर इस डिलीटेड मैं वन यूज़ कर, मतलब जीरो वन यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जीरो जाता है इसमें, ठीक है। तो वही आइडिया मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आई होप आपको ये फर्स्ट आइडिया समझ में आया हो, ठीक है। अब अगर आपकी कोई भी क्वेरी होती है तो आप कमेंट कर सकते हो, अगर आप चाहते हो इसके ऊपर लेक्चर बने, इस जो मेरा आइडिया है, ये जो मैंने इस रिलेटेड वाला शेयर किया है तो आप वो भी बता सकते हो। मैं कमेंट में आपको अगर रिप्लाई होंगे तो मैं आपको फिर इसके ऊपर लेक्चर और बना के दिखाऊँगा, ठीक है। नेक्स्ट आइडिया के ऊपर आ जाता हूँ मैं। अब मान के चलिए नहीं आप चाहते कि इस रिलेटेड नाम की कोई क्वेरी इसके अंदर एग्जिस्ट करती हो, ठीक है, अगर आपने इसे डिलीट कर दिया, ठीक है, यहाँ से भी आपने हटा दिया, ठीक है। अब मान के चलिए आप तब भी चाहते हो कि मेरा डेटा जो है रिकवर हो जाए, तो उस केस में आप क्या करोगे, यहाँ पर मान के चलिए मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक मेरा मॉडल होगा, लाइक मैं यहाँ पर एक मॉडल क्रिएट करता हूँ न्यू फाइल, लाइक जिसका मैंने नाम रख लिया ट्रंकेट, ठीक है, ट्रंकेट या कुछ भी, मतलब कुछ भी रख सकते हो, लाइक आप ये रख सकते हो विन, विन होता है ना, विन साइकिल, ठीक है, तो विन मॉडल डॉट जेएस, ठीक है। अभी यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आप अपना सिंपल इस तरीके से यहाँ पर जो स्कैमा क्रिएटेड है मैं इसी को पेस्ट करता हूँ, ठीक है। अब ऐसा नहीं है ये वाला जो मॉडल होगा ना ये सभी के लिए अलाउड होगा। यहाँ पर क्या है, हम इसका मॉडल का जो नेम देंगे विन देंगे। अब यहाँ पर हम इसको देंगे विन स्कैमा, ठीक है, विन स्कैमा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या क्या आप की रखोगे, यहाँ पर ये तो की नहीं होंगी, ठीक है, ये वाली की नहीं होंगी यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपका एक ऐसा मॉडल बनने वाला है जिसके अंदर आप Deleted Data को एंट्री करवाने वाले हो और वहाँ से आप डिलीट कर दोगे डेटा जो आपके यहाँ पर एग्जिस्ट करते हैं। लाइक मान के चलिए मैं इस पोस्ट को जो है डिलीट करना चाहता हूँ, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ से डिलीट कर दूँगा, पर यहाँ से डिलीट होने से पहले मैं इसका जो है डेटा गेट कर लूँगा। डेटा गेट करने के बाद वो जो है मैं अपने विन मॉडल का यूज करके अपने डेटा के अंदर इंसर्ट करा दूँगा, ठीक है। लाइक मान के चलिए यहाँ पर आईडी तो बाय डिफॉल्ट होगी होगी, यहाँ पर मैं एक लेकर के चलूंगा मॉडल नेम, ठीक है, मॉडल अंडरस्कोर नेम, यहाँ पर मैं स्ट्रिंग रख लूंगा, इसका टाइप, टाइप कॉलन स्ट्रिंग, ठीक है। And the next one is आपका रिक्वायर्ड वगैरह लगाओ लगाओ मत लगाओ, मैं तो बस आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ, ठीक है। मॉडल नेम हो गया, यहाँ पर आप मॉडल नेम इसलिए रख रहे हो क्योंकि आपको पता रहे कि ये इस मॉडल का डेटा यहाँ पर डिलीट होकर के आया है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको पता है कि यहाँ पर मल्टीपल डेटा हो सकते हैं, लाइक मान के चलिए इसके अंदर ये जो मैंने बिन मॉडल बनवाया इसके अंदर जितने भी आपके प्रोजेक्ट से रिलेटेड हैं, जो भी Deleted Data होगा वो इसके अंदर एग्जिस्ट करेगा, ठीक है, इसके अंदर एग्जिस्ट करने वाला है, ठीक है, मतलब जितना भी डेटा होगा। लाइक मान के चलिए मेरा पोस्ट वाला था जिसके अंदर मेरी चार की थी, ठीक है, आईडी, टाइटल, कंटेंट और ये हाइफन भी जो आ गया था बाय डिफॉल्ट, ठीक है, और बाकी अदर मेरे मॉडल्स हैं जिनमें काफ़ी कीज हैं, तो इनके बेस पर हमें थोड़ा डिफ्रेंशिएट करना होगा, ठीक है। डिफ्रेंशिएट क्या करना होगा, यहाँ पर आप क्या करोगे, डेटा नाम की एक की बनाओगे, ठीक है। यहाँ पर आप इसका नाम रख लोगे टाइप स्ट्रिंग करके, ठीक है। और यहाँ पर इसको रिक्वायर्ड वगैरह रखो या मत रखो, वो मैं आपको आपके ऊपर एक मतलब छोड़ता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर एक तो हो गया मॉडल नेम की आप किस मॉडल से डेटा डिलीट हुआ है उसके यहाँ पर एंट्री करा रहे हो, ठीक है, वो आपने यहाँ पर भेज दिया। जब भी आप डिलीट कराओगे तो आप इसके अंदर डेटा इंसर्ट करोगे, ठीक है। एंड then data के अंदर आपका क्या होगा, जो आपने यहाँ से गेट किया होगा डेटा उसको पहले आप कन्वर्ट कर लोगे स्ट्रिंगिफाई में। ये क्या होगा, आपको एक ऑब्जेक्ट मिलेगा, ठीक है। ऑब्जेक्ट को कन्वर्ट करोगे JSON dot stringify. I hope आप में से बहुत से लोग जानते होंगे जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई का यूज करना, ठीक है। अब जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई यूज किया और जो कि आपका मिलेगा अवेट आप यूज करोगे, ठीक है। लाइक मान के चलिए मैं पोस्ट से जो है अपना डेटा डिलीट कर रहा हूँ, पोस्ट, पोस्ट मॉडल का यूज करके पोस्ट डॉट, ठीक है, जो भी आप यूज करना चाहते हो। एंड then जो भी आपने डिलीट किया डेटा, ठीक है, जो कि आपकी कुछ भी आईडी वगैरह लगी और आपने डिलीट किया, ठीक है, आपको डेटा मिला, सॉरी डेटा डिलीट नहीं, सॉरी मैं कंफ्यूज मत होइए, यहाँ पर मैं बताने वाला था कुछ और हो गया कुछ और, ठीक है। मैं यहाँ पर बता रहा था जेसन स्ट्रिंगिफाई के अंदर आपको पोस्ट पोस्ट का डेटा लेना पड़ेगा जो भी आप करंट डिलीट करने जा रहे हो, ठीक है। लाइक मान के चलिए मैं अभी डिलीट करने जा रहा था और मैं उसको डेटा को यहाँ पर ले लूंगा, लाइक पोस्ट डॉट फाइंड करके, पोस्ट डॉट फाइंड करके, एंड then यहाँ पर मैंने आईडी पास की और जो भी मैं जिसको डिलीट करने जा रहा था और मैंने यहाँ पर अपनी आईडी पास कर दी, ठीक है। ये क्या करेगा, मेरे को डेटा देगा जो कि मैं स्ट्रिंगिफाई में कन्वर्ट करूंगा और जो मेरा स्ट्रिंगिफाई में डेटा होगा वो मैं यहाँ पर इसके अंदर स्टोर करा लूंगा, ठीक है। तो ये मैंने स्ट्रिंगिफाई करके स्टोर करा लिया। स्ट्रिंगिफाई हमने स्टोर इसलिए कराया क्योंकि हम यहाँ पर एज ए ऑब्जेक्ट नहीं स्टोर करा रहे हैं, ठीक है, डेटा। अब यहाँ पर आपका बिन में आ चुका है, मतलब आपने क्या किया, फर्स्ट जो मेरा सेकंड लॉजिक है वो मेरा फर्स्ट जो स्टेप होगा वो आपका ये होगा कि आप बिन मॉडल बनाओ, जिसमें आपका मॉडल नेम जाएगा, डेटा जाएगा, डेटा में आपका क्या जाने वाला है, स्ट्रिंगिफाई होकर के डेटा जाएगा जो भी करंट डिलीट होने वाला होगा, ठीक है। अब मान के चलिए मेरा इस पोस्ट का जो है डेटा डिलीट होने वाला है, तो मैं सबसे पहले क्या करूंगा, आईडी के बेस पर तो वो डिलीट होगा ही होगा, तो सबसे पहले मैं आईडी के बेस पर इसका डेटा निकाल लूंगा, ठीक है, डेटा निकाल लूंगा, इसको स्ट्रिंगिफाई करूंगा और इसके अंदर मैं इंसर्ट करा दूंगा, फिर मैं इसके अंदर से डिलीट कर दूंगा, ठीक है। अब क्या हुआ कि आपका डिलीट हो चुका है डेटा यहाँ से इस टेबल से, तो आपके फ्रंट एंड साइड वालों को जाएगा नहीं, ठीक है, जो कि अब आपके बिन मॉडल के अंदर डला हुआ, ठीक है। अब बात आ जाती है कि आपको रिकवर करना हुआ, तो अब मान के चलिए आप चाहते हो कि मैं चाहता हूं कि मेरे पोस्ट के जितने भी डिलीटेड डॉक्यूमेंट थे जो कि मेरे बिन के अंदर डले हुए थे, इसका मॉडल नेम मेरा पोस्ट था, तो मैं उन सभी के डेटा को चाहता हूं रिकवर करना। और रिकवर कैसे होगा, रिकवर ऐसे होगा, लाइक मान के चलिए यहाँ पर मॉडल नेम था, तो आप यहाँ पर चेक लगाओगे एक कि मैं बता देता हूँ, लाइक बिन डॉट फाइंड करोगे एंड then यहाँ पर आप लिखोगे मॉडल नेम, मॉडल नेम, ठीक है, और यहाँ पर आप अपना मॉडल नेम प्रोवाइड कर दोगे, लाइक मैंने लिखा पोस्ट, ठीक है, जो भी आपका होगा, तो ये आपको सारे के सारे रिकॉर्ड्स निकाल करके दे देगा, ठीक है, सारे के सारे रिकॉर्ड्स निकाल करके दे देगा। अब आप क्या करोगे, यहाँ से इनको क्या करोगे, इसको डिलीट कर दोगे। जो भी आपको डेटा निकल के आया यहाँ से, उनको आप बिन बिन मॉडल से जो है डिलीट कर दोगे और आप यहाँ पर जो है अगेन रिस्टोर कर दोगे, ठीक है, मतलब इंसर्ट कर दोगे। सिंपल इतना काम करना है। तो इस तरीके से आप जो है दोनों आइडियाज में से फर्स्ट वाला जो आइडिया वो काफ़ी बेस्ट है अगर आप यूज़ करना चाहो, रिकवर करना चाहते हो डेटा को। तो सेकंड वाला थोड़ा लोचे वाला काम है, आपको इसमें थोड़ा ज़्यादा लॉजिक लगाना पड़ेगा, ज़्यादा इम्प्लीमेंटेशन करनी पड़ेगी, पर फर्स्ट वाला जो है आपके लिए बेस्ट है, जो कि मैं यूज़ करता हूँ, ठीक है, इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो I hope आप अंडरस्टैंड हो पाए होंगे जो भी मैंने आपको बताया। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर्स में। अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है तो कमेंट जरूर कीजिएगा, तो मैं उसके ऊपर लेक्चर्स जरूर बनाऊंगा। Thank you.